Look up in the sky. Think I seen a plane. Think I think I seen a plane. Think I think I seen a plane. Uh, what's up?
Hello guys, welcome back to the channel. आ चुके हैं एक और न्यू वीडियो के साथ, जो कि हमारी पिछली वीडियो थी AMD यूज़र्स के लिए कि कैसे AMD laptop users अपने laptop की जो डिस्प्ले के कलर्स हैं उनको इंक्रीज़ कर सकते हैं, मोर एक्यूरेट बना सकते हैं। तो वहीं एक बंदे का कमेंट आया था कि इंटेल यूज़र्स के लिए भी वीडियो बनाओ, तो मैं वैसे भी उस, उसी पे काम कर रहा था इंटेल यूज़र्स के ऊपर, बिकॉज हर एक के पास जो AMD वाला laptop होता है वो नहीं होता। जो ज़्यादा हमारे इंडिया में हैं यूज़र्स वो इंटेल के हैं, क्योंकि इंटेल का ही उन्हें लगता है कि अच्छे laptop होते हैं। तो इसको हम अभी साइड पे रखते हैं इस वाली बात को। तो आज की वीडियो हमारी स्पेसिफिकली जो है इंटेल यूज़र्स के लिए है। इंटेल यूज़र्स का भी जो सिंपल सा प्रोसेस है बिल्कुल AMD के जैसे है, पर इनमें जो है काफ़ी मतलब एडवांस सेटिंग्स गिवन है। हर एक कलर को हम एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग अगर आप करना चाहते हो। तो सिंपली आपने अपना जो Intel Graphics Command Center है इसको आपने ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे साइड पे आपको एक डिस्प्ले की ऑप्शन होगी शो, यहाँ पे आपने क्लिक करना है एंड उसके बाद आपने कलर पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे जाके आपने कस्टम के ऊपर क्लिक करके एक कस्टम जो आपकी प्रोफाइल है उसको क्रिएट कर लेना है, ताकि जो आपकी डिफ़ॉल्ट प्रोफाइल है वो उस पर कोई फ़र्क ना पड़े एंड अगर आप चेंजेस देखना चाहते हो तो आप देख सको। तो इस जो इस सॉफ्टवेयर में जो मुझे अच्छा एक फ़ीचर लगा जो हमारे AMD में नहीं था वो ये है कि हम यहाँ पे साइड बाय साइड एक को पिक को ओपन करके जो चेंजेस हैं उसको नोटिस कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं। तो आप कोई भी ऐसी पिक को ओपन कर लो जिसमें जो कलर्स हों वो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट हो। एंड उसके बाद यहाँ पे हमारा जो मेन काम है वो शुरू होता है। आपने यहाँ पे एक ऑप्शन शो होगी ब्राइटनेस इन्हेंसमेंट, आपने इस पर ऑल कलर्स पे क्लिक कर देना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको बाय डिफ़ॉल्ट जो आपकी सेटिंग्स हैं वो मिल जाएंगी। इसको आपने अपने अकॉर्डिंग करके देखना है कि जो भी आप चेंजेस करना चाहते हो आपको अच्छे लग रहे हैं, आपको उस पर थोड़ा बहुत फ़र्क नज़र आ रहा है, तो आप देख सकते हो अपने अकॉर्डिंग सामने डिस्प्ले पे कि आपको चेंजेस हैं वो शो हो रहे हैं कि नहीं। तो मुझे तो ये शो हो जाएंगे। तो उसके बाद आपने यहाँ पे जाना है रेड पे, आपने इसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना है। आपको जितना इसको चाहिए, आपको ब्राइट चाहिए, आपको मतलब सिंपल चाहिए, आप उसके अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हो। तो मैं फटाफट अपनी सेटिंग्स जो मैंने की करके देखी थी, जो मुझे अच्छी लगी, मैं वो अप्लाई करता हूँ।
एंड उसके बाद मैं यहाँ पे इसको अराउंड जो रेड है उसको मैं फोर थर्टी फाइव रहने देता हूँ, फोर्टी। एंड जो हमारा ग्रीन है उसको भी थोड़ा बैलेंस कर देते हैं। आप ऊपर पिक में भी देख सकोगे साथ में कि जो आपके कलर्स हैं वो ब्राइट हो रहे हैं कि नहीं। तो इसको मैं अराउंड फिफ्टी रहने देता हूँ। एंड जो ब्लू है, अगर हम ब्लू ज़्यादा करेंगे तो उसका जो हुए है वो उसकी वजह से काफ़ी जो डिस्प्ले है वो ब्लू ब्लू होगी, इसके लिए मैं इसको फोर्टी फाइव ही रहने दूँगा। तो जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि आप ये सेटिंग्स अपने अकॉर्डिंग ही करना, जो मैं सेटिंग्स बता रहा हूँ वो मेरी नज़रिए से जो मुझे कलर्स का फील हो रहा है मैं उसके अकॉर्डिंग कर रहा हूँ, पर अगर आप इसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करना सकते हो आप वो भी कर सकते हो। एंड उसके बाद हमें एक और ऑप्शन मिल जाती है नीचे कॉन्ट्रास्ट इन्हेंसमेंट, इस पर भी आपने इसको ऑन कर देना है आर जी बी पे। एंड उसके बाद आपने फिर से यहाँ से अपने जो भी आपको कलर्स जैसे चाहिए आपने उसको एडजस्ट कर लेना है। तो मैं इसको भी अराउंड ट्वेंटी टू रहने देता हूँ, इसको मैं नाइनटीन रहने देता हूँ। एंड जो ब्लू वाला है इसको मैं सेवनटीन ही रहने देता हूँ, इसको मैं सिक्सटीन कर देता हूँ बिकॉज़ वही जो ब्लू है वो फिर ज़्यादा ब्लू हो जाता है। एंड ये जब हमारी सेटिंग्स होगी आपको यहाँ पे एक नीचे ऑप्शन शो होगा हुए का, यहाँ पे जाके आप इसको इंक्रीज़ कर देना। बिल्कुल आप साथ साथ में देख के इंक्रीज़ करना कि आपको जो है सिमिलर जो आपका जो कलर्स हैं वो प्रोवाइड हो रहे हैं। ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ जो एक ही ब्लू या रेड या ग्रीन कलर ही आपको ज़्यादा दिख रहा है। तो इसको भी मैं अपने अकॉर्डिंग कर लेता हूँ सेट। तो मैं इसको पहले माइनस में करके देखता हूँ, तो मैं इसको माइनस थ्री कर देता हूँ, मुझे उसमें बेटर रिजल्ट शो हो रहा है। तो इसको मैं माइनस फाइव रहने देता हूँ। एंड जो सैचुरेशन है इसको मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ करूँगा बिकॉज़ इसकी वजह से जो हमारे कलर्स हैं वो कम्प्लीटली जो बैलेंस है वो हो जाएंगे। तो मैं इसको फिफ्टी फाइव रहने देता हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने इसको अपने कर दिया है अकॉर्डिंग सेट, पर अगर आप अपने आइज़ के अकॉर्डिंग जो भी आपको अच्छा लगे आप वैसे उसको सेटिंग्स को कर सकते हो। तो ये वीडियो आज सिर्फ इंटेल यूज़र्स के लिए थी। अगर आपने ए एम डी यूज़र्स वाली देखनी है आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो। ए एम डी वाली ऑलरेडी जो मैंने वीडियो है वो बना चुका हूँ, पर मुझे जो अच्छा लगा वो इंटेल का ग्राफिक्स कमांड सेंटर लगा। इसमें आप देख सकते हो साइड बाय साइड हमने चेक कर लिया कि जो हमारे कलर्स हैं वो कैसे अच्छे लग रहे हैं हमें। तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना, वीडियो को भी लाइक करना, एंड थैंक यू गाइस।